आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, पुणे मुंबई एक्सप्रेसवे पर भीषण हादसा हुआ जिसमें 4 लोगों की दर्दनाक मौत हुई है, जबकि 8 लोग घायल हुए हैं, जिनमें से 3 की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है। खंडाला घाट के खोपोली एग्जिट पर हुए इस हादसे में 6 गाड़ियां जो है एक साथ टकराई, जिसके बाद से इस पूरे हादसे में 4 लोगों की मौत हुई है और 8 लोग घायल हुए हैं, जिनमें से 3 की हालत अभी बेहद नाजुक बनी है। तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं उस वक्त की जब 6 गाड़ियां आपस में टकराई और इसके साथ ही ये भीषण हादसा हुआ। बताया ये जा रहा है कि एक गाड़ी का ब्रेक फेल होने की वजह से ये 6 गाड़ियां आपस में टकराई। आप देखिए तस्वीरों के जरिए आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितना भयावह मंजर रहा होगा जिस वक्त ये 6 गाड़ियां आपस में टकराई। और ऐसे में आपको बता दें इस पूरे हादसे में 4 लोगों की जान गई है और राहत बचाव कार्य यहाँ पर शुरू किया गया। जो लोग इसमें फंसे हुए थे गाड़ियों में उनको निकाला गया। 8 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिनमें से 3 की हालत बेहद नाजुक इस वक्त बनी हुई है। फिलहाल सभी का इलाज अस्पताल में चल रहा है। मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे पर यह हादसा हुआ जहां पर 6 गाड़ियां आपस में टकराई। तो इस पूरे हादसे में 4 लोगों की दर्दनाक मौत हुई है। हालांकि पुलिस जो है डेड बॉडी की शिनाख्त भी करने में जुटी हुई है। तो सुबह के वक्त में यह हादसा हुआ, उस वक्त जब एक गाड़ी का ब्रेक फेल हुआ, जिसके बाद से ये 6 गाड़ियां आपस में टकराई और इस हादसे में 4 लोगों ने अपनी जान गंवाई है। वहीं 8 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। फिलहाल सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। तस्वीरें आपको दिखा रहे किस तरह से यहाँ पर प्रशासन के लिए भी एक चुनौती भरा वक्त रहा, क्योंकि जिस तरह से ये 6 गाड़ियां आपस में टकराई, लोगों को इसमें से निकालना बेहद मुश्किल हो रहा था। और आपको बता दें इस हादसे में 4 लोगों की मौत हुई है, 8 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिनका इलाज अभी चल रहा है। इनमें से 3 की हालत जो है अभी गंभीर बनी हुई है। फिलहाल लगातार डेड बॉडी की शिनाख्त करने के लिए पुलिस जुटी हुई है। तो उस वक्त की तस्वीरें हैं जब पुणे मुंबई एक्सप्रेसवे पर यह हादसा हुआ। महाराष्ट्र के पालघर में व्हाट्सएप स्टेटस को लेकर विवाद हो गया। दरअसल व्हाट्सएप स्टेटस पर मैसेज डालने के मामले में कॉलेज में झगड़ा हुआ और जिसके बाद एक परिवार के 6 लोगों ने एक बाल प्रसाद और उनकी बेटी और पत्नी के साथ मारपीट की, जिसमें महिला घायल हो गई, जिसे भर्ती कराया गया अस्पताल में इलाज के लिए, जहां उसकी मौत हो गई। और इस मामले में पुलिस ने अभी तक कोई भी गिरफ्तारी नहीं की है। परिजनों का कहना है कि जब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं हो जाती तब तक अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। वहीं मुंबई के दहिसर पूर्व चोगले कंपाउंड के ऊपर वन विभाग के इलाके में जंगल में गांजा बेचने की खबर मिलने पर पुलिस ने 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने इनके पास से 3 किलो गांजा बरामद किया है। पकड़े गए आरोपी की पहचान कुणाल जगदीश गोसाई और किरण शेखर तेवर के रूप में हुई है और इन आरोपियों पर पहले से भी कई मामले दर्ज हैं। फिलहाल पुलिस गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ कर रही है।
तो आरोपियों पर पहले से ही कई मामले दर्ज हैं। फिलहाल 2 गांजा तस्करों की गिरफ्तारी हुई है, जिनसे पूछताछ की जा रही है। आगे और भी कई खुलासे हो सकते हैं।
कल दहिसर पुलिस स्टेशन के एटीसी पथक ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। एक कुणाल गोसावी है और दूसरा किरण तेवर है। ये दोनों भी लोकल दहिसर के रहने वाले हैं। इनसे एक 3 kg 240 ग्राम गांजा बरामद किया है और उनके खिलाफ NDPS act के तहत कार्रवाई की है। अभी तो तहकीकात जारी है, लेकिन ये एक वैसे भी रिकॉर्ड के गुनहगार है। इनके खिलाफ पहले भी ऐसे केस दर्ज हैं।
फर्जी डॉक्टर सुनील वाडकर के खिलाफ महानगर पालिका की ओर से बिना अनुमति के अस्पताल शुरू करने की शिकायत पर पुलिस थाने में मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद कड़ी मशक्कत के बाद तुलिंज पुलिस ने फर्जी डॉक्टर सुनील वाडकर को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने कहा कि वाडकर को फर्जी अस्पताल चलाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है।
तुलिंज पुलिस स्टेशन में महानगर पालिका ने एक डॉक्टर के खिलाफ, जो डॉक्टर वाडकर महानगर पालिका में पहले काम करते थे, उनके खिलाफ एक मामला दर्ज किया था। उसमें नोबेल नाम का एक हॉस्पिटल था, वो अस्पताल में उसने बिना परवाना, महानगर परवाना लिए बगैर शुरू किया था और उसने पहले काम किया था। उसके बारे में कुछ डिग्री है या नहीं है उनके पास तो दिया नहीं था, इसके लिए 420 का FIR दाखिल किया था। हमने वो महानगर पालिका के पास से फिर उनका डॉक्यूमेंट लिया और जो हॉस्पिटल था, हॉस्पिटल का पंचनामा करके उसमें जो कुछ डॉक्यूमेंट था वो डॉक्यूमेंट एविडेंस भी कलेक्ट किया। और कल हमारे डिटेक्शन के API Mhatre साहब है, जो कि वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो ऑफेंस के, तो उन्होंने उसको अरेस्ट किया है। आज उसको कोर्ट में लेके जाएंगे।
वहीं पुणे में चोरी छिपे ट्रक से बायोडीजल बेचने के लिए लेकर जा रहे आरोपियों को पुलिस ने धर दबोचा है। पुलिस ने आरोपियों से कुल 22,69,000 रुपए की, आपको बता दें इसकी कीमत की बायोडीजल और 50 लाख रुपए के 2 ट्रक मिलाकर 72,69,000 रुपए का माल जब्त किया है। और शोल पीपल गांव के पास से चाकड़ शिकरापुर रोड पर यह कार्रवाई की गई है। फिलहाल पुलिस मामले में आगे की जांच कर रही है।
चाकन शिक्रापुर रोड पर शेरपिंपल गांव में प्रसन्न जरहाट, जो हमारे API हैं चाकन पुलिस स्टेशन की, उनको मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस स्टेशन चाकन के सीनियर इंस्पेक्टर श्री सिंगारे के नेतृत्व में एक दबिश की गई और इस दबिश में दो कंटेनर MH 43 3575, MH 43 3569, इसे जब्त किया गया।
महाराष्ट्र के बुल्डाना में पुलिस ने बाइक चोरी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है और पुलिस ने आरोपियों के पास से 17 बाइक बरामद की है। आपको बता दें कि आज पुलिस टीम को सूचना मिली थी कि जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इन सभी को गिरफ्तार किया है। तो 3 आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है और इसके साथ ही 17 बाइक पुलिस ने जब्त की है।
इंफॉर्मेशन के हिसाब से उन्होंने जो अपनी चौकसी की उसमें 14 मोटरसाइकिल और एक मोटरसाइकिल की चेसिस, ऐसा टोटल 15 गाड़ियों का जब्त किया गया। ये सारी गाड़ियाँ अलग अलग जगहों से चोरी करके इनको चोरी किया गया था। तो इस मामले में एलसीबी की टीम की तरफ से 3 आरोपियों को अटक किया गया है।
और यहाँ वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, बने रहिए हमारे साथ। और ब्रेक के बाद एक बार फिर खबरों में आगे बढ़ते हुए बात करेंगे। मुंबई में ईडी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की है। जानकारी के मुताबिक मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने आज कई जगहों पर छापेमारी की। फिलहाल आपको बता दें कि मुंबई में मनी लॉन्ड्रिंग मामले में अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के कई ठिकानों पर ईडी ने ये कार्रवाई की है और अभी भी लगातार कार्रवाई जारी है। इस बार ईडी के शिकंजे में अंडरवर्ल्ड के भगोड़े और राजनेता भी हैं। तो मनी लॉन्ड्रिंग केस में छापेमारी लगातार जारी है। आपको बता दें ईडी लगातार एक के बाद एक कई जगहों पर, कई ठिकानों पर छापेमारी कर रही है और इसके साथ ही पूछताछ की प्रक्रिया भी लगातार जारी है। तो अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के ठिकानों पर छापा मारा जा रहा है। जिस तरह से मुंबई में ईडी की बड़ी कार्रवाई जारी है, ऐसे में जो अंडरवर्ल्ड के लोग हैं वो काफी ज्यादा इस वक्त लगातार उनमें हड़कंप मचा हुआ है। तो मुंबई में ईडी की ताबड़तोड़ कार्रवाई छापेमारी की लगातार जारी है और इसके साथ ही कुछ लोगों से पूछताछ की भी प्रक्रिया आगे बढ़ रही है। अब और भी कई अहम खुलासे हो सकते हैं और भी कई अहम ठिकानों पर ईडी छापेमारी कर सकता है। तो मनी लॉन्ड्रिंग केस में लगातार छापेमारी जारी है। अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के ठिकानों पर यह छापेमारी की जा रही है। इसको लेकर कई अहम सुराग जो हैं ईडी को मिले थे और जिसके बाद से पुख्ता जानकारी के बाद से कई ठिकानों पर ईडी की छापेमारी लगातार जारी है।
ज्यादा जानकारी के साथ राजन मिश्रा संवाददाता हमारे साथ इस वक्त लाइव जुड़े हैं। राजन, अभी जिस तरह से लगातार ईडी की तरफ से छापेमारी की जा रही, कोई अहम सुराग और भी जानने को मिला, कई बड़े चेहरे कोई जानने को मिले?
देखिए, जिस तरीके से दाऊद इब्राहिम के हवाला और मनी लॉन्ड्रिंग और ड्रग ट्रैफिकिंग के मामले में एनआईए ने पहले ही 15 दिन पहले ही पूरा मामला दर्ज कर लिया था और जिसके बाद आज सुबह से ईडी मुंबई के अलग अलग जगहों पर छापेमारी लगातार कर रही है, करीबन सुबह 4 बजे से। और अभी तक जो जानकारी हमारे पास थोड़ी देर पहले आई थी कि मुंबई के अभी तक 10 जगहों पर छापेमारी की जा चुकी है और जो भी डी कंपनी से जुड़े लोग हैं वो चाहे मुंबई के अलग अलग जगहों पर रहते हो, उन तमाम जगहों पर ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। और आपको जो बड़ी बड़ी जानकारी दे दूं कि एक राजनेता के जो करीबी है उनका नाम अभी तक सामने नहीं आया है, उनके भी घर पे छापेमारी हुई है। और इसमें जो 2 लोग अभी शामिल है, जिसमें एक इकबाल मिर्ची और हसीना पारकर, इन दोनों के घर पे भी ईडी ने छापेमारी की है।
ठीक है राजन, लगातार अगर छापेमारी की जा रही है तो ऐसे में कोई अहम चेहरा जिसको लेकर लगातार कयास लगाए जा रहे थे, क्योंकि अगर इतने सारे जगहों पर और सुबह 4 बजे से लगातार छापेमारी की जा रही है तो कुछ अहम सुराग, कुछ अहम खुलासे।
देखिए, जैसे कि मैंने बताया कि अभी तक मुंबई के 10 जगहों पर छापेमारी की जा चुकी है, लेकिन अभी तक एक भी गिरफ्तारियां या किसी को भी हिरासत में नहीं लिया गया है, ये आपको बता दूं मैं।
तो जिस तरह से लगातार छापेमारी की जा रही है, ईडी को कई अहम सुराग मिले हैं, इसको लेकर कई अहम पुख्ता जानकारियां मिले, जिसके बाद से ये कार्रवाई की जा रही है। लेकिन अगर राजन जिक्र करें तो कौन कौन से ऐसे नाम हैं, क्या नामों का खुलासा हो पाया है कि कौन कौन से लोग ईडी के रडार पर हैं?
देखिए, ईडी ने पहले इनपुट शेयर किया था और उसमें जो प्रॉपर्टी डील, मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला जो पूरा मामला था, ये जैसे ईडी को जानकारी मिली और ईडी जो डी कंपनी से जितने भी लोग जुड़े हैं उन सभी के घरों पर लगातार ईडी छापेमारी की है, लेकिन अभी तक एक भी नाम जो है सामने नहीं आया है।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अपनी नजर बनाकर रखिएगा, तमाम अपडेट आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल यहाँ पर लगातार ईडी की तरफ से छापेमारी की जा रही है, कई अहम नामों का खुलासा हो सकता है कि कौन कौन से लोग इस मनी लॉन्ड्रिंग केस में शामिल हैं और इसके साथ ही जो चेहरे अभी तक सामने नहीं आ पाए हैं, जाहिर तौर पर लगातार छापेमारी जारी है तो कई ऐसे चेहरे भी सामने आ सकते हैं जो अभी तक पर्दे के पीछे थे। हालांकि लगातार इस पूरे मामले में मनी लॉन्ड्रिंग केस में छापेमारी की जा रही है, जो कुछ लोग सामने आए हैं उनसे पूछताछ भी की जा रही है, लेकिन नामों का खुलासा अभी तक नहीं किया गया है।
तो अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के खिलाफ लगातार उनके कई ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। मनी लॉन्ड्रिंग केस में ये पूरी छापेमारी लगातार जारी है और कई अहम खुलासे हो सकते हैं। फिलहाल अभी तक नामों का खुलासा ईडी की तरफ से नहीं किया गया है।